गर्मी का मौसम हो और आम की बात नहीं हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता आम का नाम सुनते ही सभी के मूँ में पानी आ जाता है भोजन की थाली में आमरस और उससे बनी मिठाई नहीं हो तो भोजन का स्वाद अधूरा ही रहता है फलो का राजा आम लोगों के भोजन का स्वाद तो बढ़ा ही रहा है साथ ही साथ ये कई घरों की आजीवी का भी चला रहा है गर्मी के इस मौसम में आम के पापड तयार किये जाते हैं और आम पापड के मामले में राजस्थान के प्रताबगर जिले का नाम सबसे पहले आता है शायद आपको ये ना पता हो कि प्रताबगर्जिले के आम के पापड आस-पास के इलाकों में ही नहीं बलकि देश के विफिन राजियों में प्रसित हैं आपको बता दें कि इस बिजनिस को शुरू करने के लिए कोई भारी भर कम इन्वेस्मेंट नहीं करना होता है और मुनाफ़ा भी अच्छा मिलता है लेकिन आम के पापड को तयार करने में मेहनत काफी करनी पड़ती है इस विशय में हमने आम के पापड बनाने वाले व्यापारियों से बात की तो उनहीं से जानते हैं कि इस बिजनिस को कैसे शुरू कर सकते हैं और कितना इन्वेस्मेंट करना होता है आज से कदल सतरी मन पचात बर सुरू हमारे पुरुवजे दुबरा आम पापड का उत्पडन सुरू किया गयता है शुरू में बहुत ही शोड़े रूपिस आम पापड का अपने घर के इसाद में बनाया गया इसके लाइफ कमते का मगार अपने सही जाड़ी के से स्टोरेज करें तो इस साल पहर तक यह पापड खराब नहीं होते है और इसी वज़े से इसको हर तरह के लोग इसको बहुत ही पसंद करते हैं तो यह नहीं के वल प्रताफ कड़ के आसपास में इंडोर बंबे सब सीडियों में भी में और जो हमारे भार से विज़ेतों से लोग आते हैं जिनको आम खाने के सोकीन है तो इसको इहां से इक्षट जो तो पास-पास कर एक साथ भी लेके जाते हैं तो यह बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है आसकल और उनलाइन का भूत ही प्रेड़ है तो हमने जो चक्नी की संसादन जैसे कि करते हैं आम पापड को बनाने में ज्यादा पुंची का आवसिता नहीं होती है जैसे कि आम पापड में मात्रब पास से 10,000 का इन्वेस्टमेंट करके भी कोई भी घरलू आराम से आम पापड कभी असाय चालू कर सकता है जिसमें आम और तकर नेंकरी जरोत रहती है और ज्यादा बर्तन बगर की पिज़ाव सकता नहीं रहती है जो कि घरलू बर्तन में इसको जमा के भी इसको बेचा जा सकता है इसलिए इसमें कम लागत में अच्छा पुंचा पुनाफा गमाई जाता है अगर घर के अगर आप अब ही आपने जाना कि इस बिजनेस को कैसे और कितने रुपे में आप शुरू कर सकते हैं आईए अब जानते हैं कि इसको बनाने की सही रेसिपी क्या है आप की आपकड गनाने की विरयाइती लाते हैं उसके बाद उनको पत्ते पकते चालते हैं extend साहब करके प्रूबर में जूष मिकाले जाहिक जाकर की खख्याएटे हैं त्क जिल्दी मरसा-चानिये παेश करके वी चोई गंपे बाद उसकी चीले लगा कर उनको स्मिकालते, वो साड़ी पे डावते, जब अच्छी सुखा जाते तो उनको पेट करके बेशते.